अब हम Tunir Accountant की टीडीएस से संबंधित क्षमताएँ जानने के लिए एक कंसल्टेंसी एक्सपेंस एवं एक प्रोवाइडर यानी सेवा प्रदाता प्रकार का खाता बनाएँगे। नाम कंसल्टेंसी एक्सपेंसेस, प्रकार एक्सपेंसेस, ग्रुप होगा सेलिंग एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस और सेव बैक। और हम अब एक सेवा प्रदाता प्रकार का खाता बनाएँगे और इसके पहले हम सेवा प्रदाताओं के लिए एक अन्य ग्रुप या समूह बनाना चाहेंगे। यह नया ग्रुप हम सन्ड्री क्रेडिटर ग्रुप के अंतर्गत बनाएँगे। नया ग्रुप बनाने के लिए हमें न्यू ग्रुप बटन पर क्लिक करना होगा और नए ग्रुप का नाम होगा सर्विस प्रोवाइडर। आपने देखा Tunir Accountant में नया ग्रुप बनाना कितना आसान है। सब कुछ कितनी तेजी से वह आपकी नजरों के सामने होता है। अब हम इस ग्रुप के अंतर्गत एक नया खाता खोलेंगे। नाम टेक्नोसर्व इंडिया लिमिटेड, प्रकार सप्लायर, ग्रुप होगा सर्विस प्रोवाइडर। और क्योंकि यह एक सर्विस प्रोवाइडर प्रकार का खाता है, हम इस पर टीडीएस लागू करेंगे, जिसके लिए हमें इनेबल टीडीएस पर क्लिक करना होगा। अब हमें पूर्व निर्धारित डिडक्टी टाइप की सूची में से एक डिडक्टी टाइप चुनना होगा। यह कंपनी रेसिडेंट प्रकार का करदाता है। हम सरचार्ज पर छूट की सीमा को लागू नहीं करना चाहते हैं। यदि आप लागू करना चाहते हो तो इसे खाली रहने दीजिए। इस सेवा प्रदाता के लिए default nature of payment fees for professional और टेक्निकल सर्विसेज है। एक खाते में टीडीएस लागू करने के लिए आपको केवल इतना ही करना है। अब इसके बाद जब भी इस खाते में व्यवहार होगा, Tunir Accountant इस जानकारी के आधार पर अपने आप ही टीडीएस काट लेगा। अब हम टेक्नोसर्व इंडिया लिमिटेड से किए गए अनुबंध को खाते के साथ संलग्न कर देंगे, जिससे भविष्य में जब भी हमें यह अनुबंध देखना होगा तो हमें फाइलें नहीं ढूंढनी पड़ेंगी। और अब सेव बैक बटन पर क्लिक करेंगे।